तो आज हम आपको बताने वाले जनेरेटर के बारे में यह एक जनेरेटर है जो रिपैरिंग होने के लिए आया है तो इसको खूलने का प्रोसेस और इसके स्लिप्रेंग होल्डर के बारे बताएंगे यह जनेरेटर की बॉड़ी है लेए करें तो इसे सबसे पहले खोलते हैं इसका अंहींवाला पुली के इसको जो थो bardi की तरफ भोका जाता है का सिर्फांग जाता है करें फहने जो इसके तीन पर ले हो het सुपूल सुपूल कसा हुआ है इससे ये इसके होल्डर सिकल फेस का है तो इसमें दो ही है फेज और न्यूटल अगर ये थ्री फेस का होता तो इसमें और स्लिप्रिंग होती चार्ट स्लिप्रिंग होती आर वाइबी और एक न्यूटल की ये सिंगल फेस का है तो इसमें दो ह एंधर से दिखाते आपको यह को जो यह पीदल का यह होगा यह होल्डर है इसमें इसकी बाइंडिंग दीख रही है यह स्लीप प्रिंग और होलडर विद कार बन यह आपको दीख रहे हों गई यह स्लिप रिंग है और ये कर्वन ब्रोस है इसके जो हमने निकाल लिए है कारवण गिस्टारशन के लिए लगाए जाता है जिस्से घूमे तो जो भी इसके रॉटर का करेंट है हार्मेशर का करेंट है उसको ले लिए जाए यह यह तीसरा भी अब इसके जो आर्मेचर बैंडिंग इसको निकाला जाएगा ये इसका वाल बैरिंग ठेक्षते यह पीचे की साइड आप पुले की साइड का रहोता है अग समय अब है और इससे तो कि अभी इसके आँगे वाले कि भार को ठोक क्या थोड़ी से निका ले अध्य यहां ऐसी हुआ दो हत्रोडों के साहता से यह इसकी पुली है इसको जो है इंजिन में कासा जाता है जिससे यह इसका रोटेशन किया जाता है जो भी चीज़ है इसको फोक के जो है आंगा वाला हसा है जो रोटेशन वाला उसको निकाला जा रहा है अपनी जो निकल गया आपको दीख रहा होगा स्लिप्लिंग आंगे की साइड हो गई है और यार्मेशर वाइंडिंग अब निकल गई है पेस्त पहले ही व्लीधिया अब इसको कि आरमेचर वाइंडिंक को आप से इस जो फील्डब ऒबंड निकालेंगे निकालते हैं यह आर्मेश रवाइंडिंग इसकी इसमें फैन भी लगा हुआ है यार्मेश यह आपको सलिब लिंग दीघ की यह जो यार्मेचर बाइंडिंग है यापको दो दीख रही है चमकती हुई यह स्लिप रेंग है और पीछे बैरिंग है आंगे पुली है यह आंगे का कवर है इसका जनेरेटर का अब आपको बैंडिंग दिखाएंगे यह यॉक उपर हुक यह चार पोल एन एस एन एस स्टेटर बैंडिंग बोलते हैं इसको और यह आपको ओल्डर दिख रहा होगा अंदर यह इसके पोल सू है चार पोल सू यह यॉक बोडी फिल्ड कोईल तो ऐसा होता है जैनेटर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो थैंक्यू फर वाचिंग